और पीडीपी के सांसद से बाचीट की इस पूरे मामले पर हमारी सयोगी मौसमी सिंग ने क्या कहना है मीर फयाज का आए देखते हैं कि इसा रुक आया कि सरकार पीडीपी की जो कर रही है वहांपे भी आ सब्सक्राइब कर देखते हैं मस्तरत आलम को रहा कगो यह कुंसा बड़ा मुदा है यह कांग्रिस वाले बनाते हैं जब इनके और हमारी सरकार थी दोजार दो में तब हमने इन से बड़े-बड़े लिडर वहां पे रहा कि जिसमें गिलानी साहब ठाशिवियर्शा साहब थे याशिन मलिक साहब जब इनकी को मुदा मिला यह मानते हैं कि कॉंगरेस यह घळे छी जम्मू कश्मीर में दो बार के आपने देखा होगा चुनाऊब ऑच्छी तरा ने जहां इसा चोड़ने से अमन को खत्रा है आप इन कांग्रेस वालों से पूछे ना एटी सेवन में तो इनकी देन है यह तो इनकी देन है कि जो आज हम भुगत रहे हैं इनकी वज़ा से जो इन्हों ने आज अगर वहां पर एलेक्शन हुआ पहली बार जुमो किश्मीर के लोग उने एक तो वाइश पाई सा आज रिलीज हुए उनको दे दीजिए शायद वो भी इस मैंस्ट्रीम में आई आप जो बात कह रहे हैं आपके मुख्या से ही मेल नहीं खाता आपके मुख्या कहते हैं कि यह तो हुरियत और पाकिस्तान की देने कि लोग बाहर निकल कि आर चुनाव अच्छी तरह से हुए शायद उनके बयान को मुख्या साब जो कहते हैं वो बिल्कु सही है जब वहां पर हालात खराब थी तब वहां पर क्या मतलब बेटी थी चाहे उसमें पाकिस्तान का हाथ था मिल्टन्डू का हाथ था या किसी और का लोग नहीं निकलते थे अब आज लोग निकले आपको मस्रत आलम की रिहाई को आप सही ठहरा रहें जहां तक कोट का अनूरिबल कोट का डिसीजन है अम सही ठहरा रहें शुक्रे अम से बात करने के लिए तो यह थे पीडिपी की नेता जो साफ तोर से कहने थे कि पूरे मसले को कॉंग्रिस जो है जान बूच के हवा दे रही है जबकि उसके दोर में बड़े बड़े अलगावादी नेताओं को रिखा किया गया क्यामरा परसिंट राजीश वास्तप के साथ मौस्पी सिंग दिली आज तक